Hello everyone, welcome to Prachi Radiology Classes. आज के लेक्चर में मैं डिस्कस करूंगी portable x ray machine. तो X-ray के लिए आप हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत नहीं है, portable x ray machine से ही पेशेंट को मिलेगी स्पेशल फैसिलिटी। तो मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Portable x ray machine का यूज़ उन पेशेंट के लिए करते हैं जिनकी मेडिकल कंडीशन इतनी ठीक नहीं होती है कि वो हॉस्पिटल में विज़िट कर सकें या फिर रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में जाकर अपना X-ray करवा सकें, that means कि रेडियोग्राफिक एग्जामिनेशन अपना करवा सकें। तो इस टाइप के पेशेंट का portable x ray परफॉर्म करते हैं। देश में टेक्नोलॉजी इतनी आगे बढ़ गई है कि अब पेशेंट को हॉस्पिटल और रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में जाकर X-ray करवाने की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, पेशेंट अब अपने घर पर ही अपना X-ray करवा सकते हैं portable x ray machine की हेल्प से। Portable x ray machine का मतलब है कि वो X-ray machine जिसको कहीं भी बड़ी आसानी से पैक करके कैरी किया जा सकता है, मीन्स कि इसको बाई हैंड कैरी किया जा सकता है। आज के टाइम में सब चीज़ें डिजिटल होती जा रही हैं। इस पोर्टेबल मशीन का यूज़ कहीं भी किया जा सकता है, that means कि इसको कहीं भी लेकर जाया जा सकता है। कई बार पेशेंट को इमरजेंसी कंडीशन में हॉस्पिटल या डायग्नोस्टिक सेंटर जाने में प्रॉब्लम हो जाती है, तो ऐसे केसेस में portable x ray machine को पेशेंट के पास आसानी से लेकर जाया जा सकता है और पेशेंट का X-ray किया जा सकता है। जल्दी X-ray होने की वजह से पेशेंट का डायग्नोसिस भी टाइमली होगा और डॉक्टर्स भी पेशेंट का ट्रीटमेंट जल्दी कर पाएंगे। वरना कई बार हॉस्पिटल में ज़्यादा पेशेंट होने की वजह से पेशेंट को काफ़ी देर तक वेट करना पड़ता है। इस मशीन की हेल्प से पेशेंट के X-ray घर पर करके मशीन को लैपटॉप से कनेक्ट करके इमेजेस को देख सकते हैं। X-ray इमेजेस का X-ray फिल्म पर प्रिंट आउट भी किया जा सकता है। ये portable x ray machine एक कैमरे की तरह है जिसका वेट अप्रॉक्सीमेटली 4 केजी है और इन मशीन्स को कहीं भी किसी भी जगह पर ले जाकर इसका यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट आता है applications of X-ray portable machine की। Portable x ray machine को कहाँ कहाँ पर यूज़ किया जाता है? नंबर 1 है होम हेल्थ केयर के लिए इसका यूज़ किया जा सकता है।
घर पर ही पेशेंट का एक्सरे कर सकते हैं। जैसे कि जो पेशेंट नॉन एम्बुलेटरी होते हैं, नॉन एम्बुलेटरी का मतलब जो पेशेंट चल फिर नहीं सकते, या फिर जो पेशेंट बेड ब्रिडन होते हैं, बेड ब्रिडन का मतलब होता है जो बिस्तर पे पड़े रहते हैं, उन पेशेंट के लिए portable x ray machine का यूज़ किया जा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट आता है portable x-ray unit का यूज़ रूरल एरिया और रिमोट एरिया में भी किया जा सकता है। इन मशीन्स का वहाँ यूज़ कर सकते हैं जहाँ हॉस्पिटल फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं होती हैं, जैसे कि बैकवर्ड विलेज होते हैं, वहाँ पर हॉस्पिटल्स नहीं होते हैं, तो वहाँ पर portable x-ray unit का यूज़ किया जा सकता है। इसके अलावा portable x-ray unit का यूज़ डिज़ास्टर रिलीफ के लिए भी किया जाता है। इस मशीन का यूज़ वहाँ किया जाता है जहाँ पर आपदा या फिर डिज़ास्टर हो, वहाँ कैंप लगाकर पेशेंट का डायग्नोसिस किया जा सकता है एक्सरे की हेल्प से। तो जैसे कि कहीं बाढ़ आ जाती है तो ऐसी कंडीशन में क्या करते हैं, मेडिकल कैंप लगाते हैं और मेडिकल कैंप में पोर्टेबल मशीन का यूज़ करके आपदा पीड़ित लोगों का एक्सरे कर सकते हैं। तो portable x ray machine का यूज़ मैंने आपको बता दिया कहाँ कहाँ करते हैं। होम हेल्थ केयर के लिए इसका यूज़ करते हैं, रिमोट एरिया में इसका यूज़ करते हैं जहाँ पर हॉस्पिटल फैसिलिटीज़ नहीं होती हैं वहाँ इसका यूज़ किया जाता है, और डिज़ास्टर रिलीफ में भी portable x ray machine का यूज़ करते हैं।
Portable x ray machine जो होती है वो स्मॉल और लाइट वेट होती हैं। इनको हैंड के थ्रू कैरी किया जा सकता है। इवन इनको स्मॉल व्हीकल में ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। टिपिकली इनमें पावर सप्लाई के लिए बैटरी का यूज़ किया जाता है और जो बैटरी होती है वो रिचार्जेबल बैटरी का यूज़ करते हैं, जो कि विदाउट इलेक्ट्रिकल आउटलेट भी किसी भी एरिया में इसका यूज़ किया जा सकता है। पहले इसको फुली चार्ज करते हैं। फुली चार्ज करने के बाद इसको कहीं पे इलेक्ट्रिसिटी फैसिलिटी भी अवेलेबल नहीं होगी, वहाँ भी इसका यूज़ किया जा सकता है। बस इसको क्या करना है, पहले फुली चार्ज करना है एंड फुली चार्ज करने के बाद इसको कहीं भी लेकर जाया जा सकता है। तो इसको यूज़ कर सकते हैं विदाउट इलेक्ट्रिकल आउटलेट के। और अगर ये फुली चार्ज है तो ये सेवरल इमेजिंग सेशन के लिए इनफ होती है।
इसके बाद नेक्स्ट आता है advantages of portable x-ray machine. सबसे नंबर वन इसका एडवांटेज है फ्लेक्सिबिलिटी। इसके फ्लेक्सिबल होने के कारण इसको कहीं भी ले जाकर इसका यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि ब्लेजर्स एरिया में ले जाकर इसका यूज़ किया जा सकता है, लोगों के घरों में इसको ले जाकर इसका यूज़ किया जा सकता है, डिज़ास्टर साइट पर इसको ले जाकर इसका यूज़ किया जाता है। तो ये सारी जगहों के लिए फ्लेक्सिबल होती है। तो इसका नंबर वन एडवांटेज है फ्लेक्सिबिलिटी, दैट मीन्स कि इसको कहीं भी ले जाकर इसका यूज़ किया जा सकता है। सेकंड है एडवांटेज इसका कि जो portable x ray unit होती है ये लाइट वेट होती है, इसलिए इसको इजी टू ट्रांसपोर्ट है, ये कहीं भी इसलिए इसको ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं और इसका सेटअप कर सकते हैं। So this is the second advantage of the portable x-ray machine. इसके बाद नेक्स्ट एडवांटेज है कि ये क्विक सेटअप प्रोवाइड करती है, ये इमरजेंसी सिचुएशंस के लिए हेल्पफुल है और मिनिमल सेटअप टाइम लेती है। उसके बाद नेक्स्ट एडवांटेज है कि ये कॉस्ट इफेक्टिव है। कॉस्ट इफेक्टिव का मतलब है कि लेस एक्सपेंसिव, ये स्मॉलर मेडिकल फैसिलिटीज़ के लिए अफोर्डेबल ऑप्शन है।
इसके बाद नेक्स्ट आता है limitations of portable x-ray unit. इसके क्या-क्या लिमिटेशंस हैं, जैसे कि इसका लोअर पावर आउटपुट होता है, ये फिक्स्ड X-ray machine के कंपैरिजन में लिमिटेड इमेज क्वालिटी प्रोवाइड करते हैं। तो जो फिक्स्ड X-ray machine होती है उनकी क्वालिटी जो है इमेज की वो ज़्यादा अच्छी होती है portable x ray machine के कंपैरिजन में। तो क्योंकि इसमें लोअर पावर आउटपुट होता है इसी वजह से इनके जो इमेज क्वालिटी होती है वो लिमिटेड होती है। सेकंड limitation है इसकी बैटरी लाइफ। ये जो portable x ray machine होती हैं ये बैटरी पावर पे डिपेंडेंट है। अगर इसका हाई यूज़ करती हैं तो इसमें फ्रिक्वेंट रिचार्जिंग की रिक्वायरमेंट होती है। That means कि अगर सेवरल इमेजिंग सेशन इससे हम करते हैं तो इसको फ्रिक्वेंट रिचार्जिंग की रिक्वायरमेंट होगी। नेक्स्ट limitation है इसकी not ideal for dense area imaging. जैसे कि अगर किसी फैटी पेशेंट का एब्डोमिनल X-ray करना है तो ये उसके लिए आइडियल नहीं है, तो ये डेंस एरिया के लिए आइडियल नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें जो पावर आउटपुट होता है वो लोअर होता है। और जैसे कि फॉर एग्जांपल किसी का स्पाइन का X-ray करना है तो उसके लिए भी ये आइडियल नहीं है क्योंकि इसका पावर आउटपुट क्या है, कम है। इसके बाद नेक्स्ट आता है components of portable x-ray machine. क्या क्या कंपोनेंट्स हैं? सबसे नंबर वन है इसका X-ray ट्यूब। X-ray ट्यूब का जो डिज़ाइन होता है इसका स्मॉलर और लाइटर होता है then fixed x-ray machine. Fixed x-ray machine के कंपैरिजन में जो x-ray tube, uh, portable x-ray machine में यूज़ होता है वो स्मॉलर और लाइटर यूज़ होता है। और X-ray ट्यूब की डेफिनेशन क्या होती है? ये सोर्स ऑफ X-ray होता है।
It is an evacuated glass envelope in which cathode and anode are placed for generating X-rays. ये एक इवैक्यूएटेड ग्लास एनवलप होता है जिसमें कैथोड और एनोड प्लेस होता है X-ray को जनरेट करने के लिए। इसके बाद इसका नेक्स्ट कंपोनेंट है कंट्रोल कंसोल। कंट्रोल कंसोल जो होता है इसका यूज़ किया जाता है एक्सपोजर फैक्टर्स को एडजस्ट करने के लिए, जैसे कि K B P, M A S, exposure time, इनको एडजस्ट करने के लिए कंट्रोल कंसोल का यूज़ किया जा सकता है। जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं ये कंट्रोल कंसोल है, इसमें फ्यूअर ऑप्शन ही होते हैं फिक्स्ड मशीन के कंपैरिजन में। फिक्स्ड मशीन में ज़्यादा ऑप्शन होते हैं, जबकि जो ये portable x ray machine का कंट्रोल कंसोल होता है इसमें कुछ ही ऑप्शंस होते हैं। इसमें ऑटोमेटिक शट ऑफ का ऑप्शन होता है जिसको ऑटोमेटिक एक्सपोजर कंट्रोल बोलते हैं, जो कि ओवर एक्सपोजर को प्रिवेंट करता है। जैसे ही अगर आप ओवर एक्सपोजर इसमें सेट करेंगे ये ऑटोमेटिकली शट ऑफ हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट कंपोनेंट है पावर सोर्स। तो इसमें जो पावर सप्लाई होती है portable x-ray unit में वो बैटरी के थ्रू पावर सप्लाई की जाती है। इसमें रिचार्जेबल बैटरी का यूज़ करते हैं। रिचार्जेबल बैटरी कौन सी होती है? लिथियम आयन बैटरीज का इसमें यूज़ करते हैं। इसका जो चार्जिंग टाइम होता है वो फ्यू आवर्स का होता है। ये चार्ज होने में कुछ ही आवर्स लेती है और उसके बाद इसको सेवरल इमेजिंग सेशंस के लिए यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट कंपोनेंट है इसका इमेज रिसेप्टर्स। इसमें या तो डिजिटल या फिर फिल्म बेस्ड इमेज रिसेप्टर का यूज़ किया जाता है, जैसे कि सी आर कैसेट का, कन्वेंशनल कैसेट का और डी आर का। इसके बाद नेक्स्ट इसका कंपोनेंट है कैरिंग केस। ये जो कैरिंग केस है ये डिज़ाइन किया गया है इजी ट्रांसपोर्टेशन के लिए। So that's all about for today. Thank you.